नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और आज शब्द शक्ति की जो है वो लास्ट क्लास है, व्यंजना शब्द शक्ति अपन करेंगे। और उससे पहले बहुत से स्टूडेंट्स जो हैं वो लाइव विजन के मैसेज कर रहे हैं, तो बोल रहे हैं सर आपने हमें जोड़ा नहीं क्या। देखो, अगर मैं Whatsapp ग्रुप वैसे बनाऊंगा जैसे नॉर्मल ग्रुप्स होते हैं तो उससे क्या होगा, फिर ये शिकायत आएंगी सर ये इस नंबर से मेरे पास मैसेज आ रहे हैं, सर इस नंबर से मेरे पास मैसेज आ रहे हैं। तो नंबर वगैरह शेयर ना हो, इस कारण से ब्रॉडकास्ट ग्रुप बनाया है जिससे आपके पास मैसेज पहुंचेगा। जो भी सूचना मैं देना चाहूंगा वो आप सब तक मेरी पहुंचेगी ही पहुंचेगी, नंबर एक बात। इसके अलावा वो सूचना आपके पास व्यक्तिगत पहुंचेगी। आप में से कई परिचित हैं ब्रॉडकास्ट ग्रुप में, पता नहीं चलता कि ग्रुप बन चुका है लेकिन ग्रुप बना हुआ होता है। इस तरह से आपके पास कई बार मैसेज आते भी हैं। तो आप निश्चिंत रहो, ग्रुप में जोड़ रहे हैं और जो पढ़ रहे हैं उन पर मेरा पूरा फोकस है। राहुल से ही मैंने बोल रखा है कि जो पढ़ रहे हैं, जो रेगुलर नाम आ रहे हैं, उनका विशेष ध्यान रखो कि वास्तव में वो आज अगर नहीं पढ़ने आया तो क्यों नहीं पढ़ने आया। बस फोकस बराबर है, आप बस आपको पढ़ना है। अब अगर बहाने करोगे सर हम लाइव नहीं आ सकते, मैंने आपको पहले ही बोल दिया live easy to say but hard to do, कहना सरल है करना कठिन है। रोज लाइव आना बहुत कठिन है। सर आज हमने मैच देख लिया तो डाटा खत्म हो गया, सर आज ये कारण से डाटा खत्म हो गया। तो सीधी सी बात है, अगर ऑफलाइन क्लास होती और रुपए दिए हुए होते, दस हजार रुपए, पंद्रह हजार रुपए, बीस हजार रुपए दिए हुए होते, तो ना तो तुम मैच देखते, ना कोई शादी में जाते, ना कुछ और करते। बोला रुपए लगे हुए हैं, फालतू क्लास खराब नहीं होनी चाहिए, टॉपिक रह जाएगा, कोई दोबारा समझाएगा नहीं। बात सीधी सी है ना, क्योंकि जहां रुपए लगे होते हैं वहां पढ़ते हैं। तो इस चीज को विशेष ध्यान रखें, ठीक है ना। तो लाइव विजन लाइव डेली आना है, बस आदत बनाओ। अभी तक 500 स्टूडेंट्स हैं जो ईमानदारी से पढ़ने आ रहे हैं, दो तीन दिन से देख रहा हूं, लेकिन अभी तक 1000 विजन, मैसेज 2000 आ गए, लेकिन सारे पढ़ने वाले थोड़ी मैसेज करते हैं, मुझे कौन सा पता नहीं चलता। थोड़ा सा आप ध्यान रखो। चलिए व्यंजना शब्द शक्ति स्टार्ट करने से पहले जो छठा टेस्ट है उसमें जो टॉप आए हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड, उनको मैं Whatsapp बता दूं, मुझे इतना टाइम नहीं मिला। तो आप नाम देख सकते हैं, पूजा दवे, पूजा दवे फर्स्ट रैंक है, जितने भी 500-600 स्टूडेंट ने टेस्ट दिया है, पूजा दवे। और एक कन्नू नाम से आईडी है, K A double N U Kannu, V M B Saran third rank है, Bhanu Pratap Singh fourth rank, Mamta Chaudhary fifth rank, और Manju Godara sixth rank, Pushpa seventh rank, Sapna eighth rank, और छप्पन अस्सी नाम से आईडी है नाइन्थ रैंक। और उसके बाद मधु कंवर, कृष्ण, कविता, आरती अरोड़ा, पिंकी मीणा, शिवप्रिया शर्मा, आरती तेजी, रोशनी, सुमनपुरी, राम किशोर और प्रेमलता स्वामी। बस इतना ही नाम बताऊंगा मैं, लगभग आपको पच्चीस, बाईस पच्चीस नाम मैंने स्टार्टिंग वाले बता दिए।
आप टेस्ट दोगे बढ़िया तरीके से तो निश्चित रूप से आपको जो है वो बढ़िया कंपटीशन मतलब होगा आप लोगों के बीच में। और सातवें टेस्ट में हाँ निश्चित रूप से हमें दिक्कत आई थी थोड़ी, क्योंकि वो इंग्लिश में आ रहे थे क्वेश्चन, लेकिन उसको सॉल्यूशन निकाल लिया है। और आप ये मत सोचो हमने कितना पढ़ा कितना नहीं पढ़ा। फर्स्ट नंबर वीडियो से देखना स्टार्ट कर दो, डेली दो तीन वीडियो देखा करो, टेस्ट दिया करो, दो तीन देखा, ताकि जो लेट जुड़े वो फटाफट जुड़कर बराबर आने का प्रयास करो, ये कहना चाहता हूं। चलिए, व्यंजना शब्द शक्ति आज हम पढ़ेंगे व्यंजना। देखो मैंने आपको पीछे जो दो शब्द शक्तियां करवाई उसका थोड़ा सा मैं संक्षिप्त बात चर्चा कर लेता हूं। अभिधा शब्द शक्ति, मैंने इसका बहुत बेस्ट तरीका बताया कि अगर जहां पर यमक अलंकार होता है या अप्रतित्व दोष होता है, वहां मोस्टली वहां पर क्या होती हैं, अभिधा शब्द शक्ति होती है। या फिर मैं कहूंगा कोई ऐसा उदाहरण, मतलब ऐसा शब्द जहां जिस शब्द में बहुव्रीहि समास है, कोई ऐसा शब्द आए, यानी बहुव्रीहि समास इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि योग रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द है, ठीक है, वहां पर निश्चित रूप से क्या होती है, अभिधा शब्द शक्ति होती ही होती है, ये आपको बता दिया था। उसके बाद आपको लक्षणा शब्द शक्ति बताई, तो लक्षणा शब्द शक्ति में दो भेद बताए थे। एक बताया था रूढ़ा, रूढ़ा में मुहावरे और लोकोक्तियां आते हैं। इसके अलावा दूसरा जो था वो था प्रयोजनवती। प्रयोजनवती, प्रयोजनवती में पहला जो भेद था वो था गौणी। गौणी अलंकार में मैंने बताया था मेन रोल होता है उपमेय और उपमान का, ठीक है। इसके दो भेद थे, एक था सारोपा, सारोपा, सारोपा का मतलब होगा रूपक अलंकार, ठीक है। और जो दूसरा था साध्यवसाना, साध्यवसाना इसका मतलब हो गया कि लुप्तोपमा, एक तरह से क्या हो गया, लुप्तोपमा, जिसमें उपमा, उपमान जो, जो केवल उपमान होगा वो उपमेय बताएगा। इसके बाद हमने जो शुद्धा लक्षणा पढ़ा, शुद्धा लक्षणा के दो भेद बताए थे मैंने आपको, और दो भेद में एक था उपादान। उपादान में आपको पता है कि मुख्यार्थ साथ में रहता है, जबकि जो लक्षण लक्षणा होती है उसमें जो उदा मुख्यार्थ होता है वो नष्ट हो जाता है, उसकी जगह कोई नया अर्थ निकल कर आता है। इस प्रकार से हमने अभिधा और लक्षणा शब्द शक्ति कर ली थी, ठीक है। हम्म, अब आप देखेंगे व्यंजना शब्द शक्ति, ध्यान से समझना, जब किसी शब्द के अभिप्रेत अर्थ का बोध न हो, न तो मुख्यार्थ से होता है और न ही लक्ष्यार्थ से। कोई शब्द होगा जिसमें चमत्कार होगा, लेकिन जब उसका अर्थ ग्रहण करेंगे तो न तो उसके मुख्य अर्थ से हमें अर्थ का बोध होगा, न उसके लक्ष्य अर्थ से हमें बोध होगा, अपितु कथन के संदर्भ में, ये बस ये लाइन पढ़ लेना, पूरी शब्द शक्ति यहीं पर है, व्यंजना शब्द शक्ति पूरी, अपितु कथन के संदर्भ के अनुसार अलग अलग अर्थ ग्रहण किए जाएंगे।
व्यंजना है, इसका मतलब एक चीज याद रखना, व्यंग्य तो होगा ही होगा, व्यंग्य यहां देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो कथन के संदर्भ के अनुसार अलग-अलग अर्थ से या व्यंग्यार्थ से प्रकट होता हो तो वहां वह व्यंजक शब्द कहलाते हैं और उसके द्वारा जो प्रकटित अर्थ है वो व्यंग्यार्थ कहलाता है तथा उस शब्द की शक्ति को क्या कहते हैं? व्यंजना शब्द शक्ति कहते हैं, व्यंजना शब्द शक्ति कहते हैं। जैसे घंटे पर चोट लगने पर पहले जोर की टंकार उत्पन्न होती है, उसके बाद उसमें मंद मंद झनकार निकलती है जो देर तक गूंजती रहती है। ठीक है, कहने का मतलब कोई भी वाक्य कहा जाए तो उसका अलग-अलग संदर्भ में अलग-अलग अर्थ निकाले, व्यक्ति सब अपनी सुविधा के अनुसार उसका अलग-अलग अर्थ निकाले, वहां व्यंजना शब्द शक्ति होती है। जैसे सूरज डूब गया, सूरज डूब गया, तो अब सूरज डूब गया शब्द का सब अलग-अलग, विद्यार्थी अलग लेगा, शिक्षक अलग लेगा, माताजी अलग लेंगे, पिताजी अलग लेंगे, किसान अलग लेगा, है ना, नौकरी करने वाला अलग लेगा, हर व्यक्ति इसका अलग-अलग अर्थ लेगा। पुजारी ने कहा अरे संध्या हो गई। अब जब संध्या हो गई है इसका मतलब शाम हो गई, तो वही बात सेम हो गई कि शाम हो गई तो सब अलग-अलग अर्थ ग्रहण करेंगे, क्योंकि हर व्यक्ति को शाम को कुछ अलग-अलग कार्य हैं, वो अपने संदर्भ में उसका अर्थ अलग-अलग लेगा। व्यंजना शब्द शक्ति के दो भेद होते हैं, एक होता है दोस्तों शाब्दी व्यंजना और एक होता है आर्थी व्यंजना। मैंने इसे समझने का प्रयास कैसे किया, इस प्रकार से किया कि शब्दालंकार होते हैं और एक अर्थालंकार होते हैं, उस तरीके से समझने का प्रयास किया, लेकिन वो तो एक सिर्फ लॉजिक है, वो पूरा काम नहीं करता। शाब्दी व्यंजना को और बेस्ट मान लो पेपर में शाब्दी व्यंजना के भी दो भेद होते हैं, एक अभिधा मूला और एक होता है लक्षणा मूला। लेकिन अगर पेपर में सीधा शाब्दी और आए और आर्थी आए तो शाब्दी को बहुत इजी वे में बता सकता हूं। श्लेष अलंकार अगर जहां है वहां याद रखना शाब्दी व्यंजना होगी। बस पहले तो इसको समझो, यमक है तो कहां होगी शाब्दी, श्लेष अलंकार जहां है वहां शाब्दी होगी, पहले तो इसको समझो, ठीक है। मतलब शाब्दी व्यंजना का मतलब यह होता है कि चमत्कार शब्द विशेष में होता है, आप शब्द हटा लो चमत्कार नष्ट। और श्लेष अलंकार में भी क्या होता है, चमत्कार शब्द विशेष में होता है, आप शब्द हटा लो चमत्कार नष्ट। इसका मतलब आपको लोड लेना ही नहीं, आ, मतलब माइंड पे लोड तो बिल्कुल नहीं लेना, आपको सीधा एक ही काम करना है कि श्लेष अलंकार है ना, इसमें शाब्दी व्यंजना है, इसमें अभिधा लक्षणा है ही नहीं, बात ही खत्म। जब किसी वाक्य या पद में किसी शब्द विशेष के कारण व्यंजना का प्रभाव बना रहता है, अर्थात उस शब्द के स्थान पर अगर उसका कोई पर्यायवाची शब्द रख देते हैं तो उसका प्रभाव नष्ट हो जाता है, वहां शाब्दी व्यंजना होती है। सामान्यतः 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 का मतलब श्लेष अलंकार युक्त पदों में शाब्दी व्यंजना ही कार्य करती है, शाब्दी व्यंजना कार्य करती है। कहां? श्लेष आदि अलंकारों में, श्लेष में मोस्टली।
भयो अपत के कोप युत के बोरे यही काल, और मालिनी आज कहे क्यों क्यों या रसाल को हाल। तो यहां पे जैसे रसाल है, अपत है, ठीक है, इसके अलावा जैसे कोपयुत है, है ना, ये कुछ शब्द ऐसे आए, अगर इनको हटा दिया जाए, इनकी जगह कोई दूसरा शब्द लिया जाए तो चमत्कार नष्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये तीनों शब्द एक तरफ से तो आम की ओर संकेत कर रहे हैं, लेकिन दूसरी ओर ये किसकी ओर संकेत कर रहे हैं? ये कर रहे हैं नायक की ओर। किसकी ओर कर रहे हैं? नायक की ओर कर रहे हैं। तो यहां पे एक तरह से देखा जाए तो इसमें अलंकार कौन सा है? अब वैसे देखा जाए तो इसमें श्लेष अलंकार है, क्योंकि एक शब्द के अनेकार्थ निकल रहे हैं। एक मुझे याद बात और आ गई, एक बात यह याद आ गई कि देखो, अगर शाब्दी व्यंजना में हमेशा अनेकार्थी शब्द आते हैं, अगर आपको अनेकार्थी शब्द दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब वहां कौन सी है? शाब्दी। और आर्थी व्यंजनों में हमेशा एकार्थी शब्द आते हैं। आर्थी व्यंजना में हमेशा एकार्थी शब्दों की अधिकता रहती है, जबकि शाब्दी व्यंजना में क्या रहते हैं? अनेकार्थी शब्द। ये अपत, कोप, रसाल, ये सारे क्या हैं? ये अनेकार्थी हैं। ये क्या हैं? अनेकार्थी है। मान लो इस प्रकार से उदाहरण हो, चलो आगे बताते हैं। जैसे अब शाब्दी व्यंजना के दो भेद होते हैं, एक होता है अभिधा मूला और एक होता है लक्षणा मूला। तो सबसे पहले हम अभिधा मूला शाब्दी व्यंजना पढ़ेंगे। ये बल्कि यूं मान लो डिटो श्लेष अलंकार है, जो मैंने अभी आपको बताया कि शाब्दी व्यंजना में श्लेष अलंकार होता है, और शाब्दी व्यंजना के किस भेद में श्लेष अलंकार होता है, वो होता है मोस्टली अभिधा मूला में। ध्यान से समझना, जिसने पिछली दो क्लासेस देखी है ना, उसको गारंटी से ये समझ आएगी, ठीक है। तो श्लेष अलंकार जहां है अभिधा मूला। अब आपके दिमाग में श्लेष अलंकार के उदाहरण चलने चाहिए। जब किसी पद में अभिधा शब्द शक्ति के द्वारा अनेकार्थी शब्दों का, देखो मैंने क्या कहा था, अनेकार्थी शब्दों का एक अर्थ निश्चित कर दिए जाने पर भी व्यंजित अर्थ प्रकट होता है। चिरजीवो जोरी जुरे क्यों न स्नेह गंभीर को घटिए वृष भानुजा वे हलधर के पी। तो यहां वृष भानुजा और हलधर, ये आपको पता है श्लेष अलंकार में हम पढ़ के आए। वृष भानुजा यहां पर राधा के लिए भी है और यहां पे गाय के लिए भी है। हलधर यहां बलराम के लिए भी है और यहां पे बैल के लिए भी है। तो श्लेष अलंकार का जहां उदाहरण होगा वहां कौन सी शब्द शक्ति होगी? अभिधा मूला, अभिधा मूला व्यंजना होगी। कौन सी? अभिधा मूला शाब्दी व्यंजना होगी, ठीक है। जैसे मान लो ये उदाहरण आ गया, सुबरन को ढूंढत फिरे, सुबरन को ढूंढत फिरे कवि कामी अरु चोर, कवि कामी अरु चोर। तो ये क्या है? बोला ये सर शाब्दी व्यंजना। शाब्दी व्यंजना में कौन सी है? बोला सर ये अभिधा मूला शाब्दी व्यंजना है। बिल्कुल, कैसे? बोला सर इस तरह से, क्योंकि सुवर्ण अनेकार्थी शब्द है और अनेकार्थी शब्द होने के कारण यहां पर क्या है? अभिधा मूला शाब्दी व्यंजना है। सर कोई और उदाहरण है आपके पास? हाँ बिल्कुल है, मेरे पास दूसरा उदाहरण भी है। बोलो क्या है उदाहरण? मेरे पास उदाहरण है जैसे मधुबन की मधुबन की छाती देखो, मधुबन की छाती देखो, सूखी इसकी कितनी कलियां, सूखी इसकी कितनी कलियां। ये लीजिए, यहां कलियां शब्द किशोरियों के लिए भी आया है और फूल खिलने की पूर्व अवस्था के बारे में भी आया है। सर क्या इसके अलावा भी कोई और उदाहरण है? हाँ बिल्कुल है। जैसे मंगन को देख पट देत बार बार, तो ये मंगन को देख पट देत, यहां वस्त्र देना पट, पट का पट एक अनेकार्थी शब्द है, पट का मतलब वस्त्र भी होता है और पट का मतलब दरवाजा होता है। मैं आप तक जो बात पहुंचाने का प्रयास कर रहा हूं वो बात कौन सी है? वो बात यह है कि अनेकार्थी शब्द पर फोकस करना है। अनेकार्थी शब्द मिल जाए समझ जाओ कि वहां पर क्या है, शाब्दी व्यंजना है। दूसरा, श्लेष अलंकार का उदाहरण मिल जाए समझ जाओ कि अभिधा मूला शाब्दी व्यंजना है। मुझे समझ नहीं आता कि अगर आपको कोई चीज ऐसी बता दी जाती है, जैसे मैंने आपको बता दिया अप्रतीत दोष है मतलब अभिधा है, यमक है मतलब अभिधा है, लक्षणा रूपक है मतलब लक्षणा है, तो फिर आप एक चीज याद करते हो, दो दो चीज क्लियर होती है। तो आप जब श्लेष अलंकार पढ़ोगे तो उस वक्त आपके दिमाग में क्या चलनी चाहिए, अभिधा मूला शाब्दी व्यंजना। और जब आप अभिधा मूला शाब्दी व्यंजना पढ़ रहे हो तो आपके दिमाग में क्या चलना चाहिए, श्लेष अलंकार चलना चाहिए। तो आप लिंक सिस्टम से जोड़कर किसी चीज को क्लियर कर सकते हैं। अब आता है लक्षणा मूला शाब्दी व्यंजना। अब देखो ध्यान से समझना, लक्षणा शब्द क्या होती है कि जब मुख्य अर्थ हो, चाहे शास्त्रीय अर्थ हो, चाहे लोक प्रसिद्ध अर्थ हो, तीनों अर्थ लेने पर भी जब अर्थ नहीं निकले बल्कि उससे संबंधित कोई अन्य अर्थ लेना पड़ता है, वो अर्थ तब लक्षणा होती है। लेकिन जब वो अन्य अर्थ व्यंग्यात्मक हो तो इसका मतलब वहां क्या हो जाती है, वहां हो जाती है लक्षणा मूला। अब जैसे कही ना सको तब सुजनता, जैसे पहले ही पढ़ लेते हैं, जहां पर मुख्यार्थ की बाधा उत्पन्न होने पर लक्षणा शब्दशक्ति के द्वारा अन्य अर्थ प्रकट होता है तो उसके बाद भी दूसरा अर्थ प्राप्त होता रहता है, तो वहां लक्षणा मूला शाब्दी व्यंजना होती है। पहली बात, आपको व्यंजना शब्दशक्ति में शाब्दी और आर्थी इतना ही पूछा जाएगा, इससे गहराई में नहीं जाएंगे। लेकिन अगर अभिधा मूला तक चले जाएं तो आप घबराना मत, वहां श्लेष अलंकार है। अब अगर वो लक्षणा मूला शाब्दी व्यंजना में आ जाए तब एक चीज दिमाग में रखना, कहीं ना सको तब सुजनता। हमें पता है ये शाब्दी है ना, शाब्दी है मतलब ये क्या है, अनेकार्थी तो लेके चलेगी साथ में। तो यहां पे सुजनता शब्द है, इसमें ये एक अनेकार्थी शब्द है, तो इसको जब हमने लेने का प्रयास किया सुजनता का, तो हमने इसके लोक प्रसिद्ध अर्थ लिया, पार नहीं पड़ी, इसका शास्त्रीय अर्थ लिया, पार नहीं पड़ी। अर्थात सुजनता का मतलब सुजन यानी अच्छा जन, और अच्छे जन के जो मतलब एक भाव है सुजनता, वैसा वैसी चीजें यहां निकल के नहीं आ रही, बल्कि इसका अन्य अर्थ निकल के आ रहा है दुर्जनता।
बिल्कुल ये एकदम अपोजिट है। कहीं ना सको तो सुजनता अति कीनो उपकार। कई बार हम जब कभी किसी को व्यंग्य में कहते हैं, क्योंकि यहां इसके पीछे हमने अभी एक लाइन पढ़ी थी, आपने शायद गौर, मैंने कहा था गौर करना, कथन के संदर्भ के अनुसार अलग अलग अर्थ व्यंग्यार्थ से प्रकट होता है। यहां व्यंग्यार्थ है, कहीं ना सको तब सुजनता अति कीनो उपकार। कई बार जब कोई कहता है कि देखो मैं तो कभी किसी का बुरा ही नहीं करता हूं, मैंने तो आज तक आपके साथ कोई गलत किया क्या, तब और अपने को पता है कि उसने गलत ही गलत किया अपने साथ में आज तक, तब अपन उसे व्यंग्य में क्या कहते हैं, अरे आपने जो किया है ना वो तो आपने ही किया है, जो आपने किया है उसकी तो मैं मतलब जिंदगी भर उसका एहसान नहीं चुका सकता, बहुत बढ़िया किया आपने मेरे साथ, बहुत बढ़िया किया। ये क्या है? व्यंग्य है। आ, आप कहो बहुत बढ़िया किया आपने मेरे साथ, क्या बढ़िया किया? नहीं किया, बल्कि बढ़िया के माध्यम से आप कहना क्या चाहते हो कि आपने मेरे साथ बहुत गलत किया। तो यहां पे व्यंग्य है। कहीं ना सको तब सुजनता, यहां दुर्जनता की बात हो रही है। अति कीनो उपकार, यहां उपकार की बात नहीं हो रही, बल्कि क्या बात की हो रही है? अपकार की बात हो रही है। सखे कर तो यूं यों रो सखी जियो हूं बरस हजार, है ना, एक तरह से जियो बरस हजार, तुम जुग जुग जियो, तुम मर क्यों नहीं जाते। इसके व्यंग्य में क्या है? तुम मर क्यों नहीं जाते। तो लक्षणामूली शाब्दिक व्यंजना। अब आप कहोगे सर थोड़ा सा कोई बढ़िया उदाहरण, बिल्कुल मैं बढ़िया उदाहरण दे सकता हूं, तो सर दीजिए, किसका वेट कर रहे हो आप? चलिए बहुत बढ़िया उदाहरण देते हैं। देखो आपने निराला की वो पंक्तियां सुनी होगी, आ, छोटे से जीवन की, नहीं वो नहीं, आ, वो सीधा सीधा लिखते हैं, दुख दुख ही जीवन की कथा रही, दुखी जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो कही नहीं। दुखी जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो कही नहीं। अब देखो, दुख ही जीवन की कथा रही, है ना, दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूं आज जो कही नहीं। अब एक तरफ इसमें कवि क्या कह रहा है कि मैं मतलब मेरे जीवन की कथा जो है वो दुख रही है, क्या कहूं आज जो नहीं कही, तो मैं बहुत कुछ कहना नहीं चाहता। लेकिन एक तरफ वो कह रहा है कि क्या कहूं आज जो कही नहीं, मैंने आज तक कहा नहीं, लेकिन कहा नहीं आ, कहकर भी इस दो पंक्तियों के माध्यम से उसने बहुत कुछ कह दिया है। यहां पर व्यंजना सबशक्ति, और व्यंजना सबशक्ति कौन सी? आर्थी है। तो सर आर्थी कैसे? देखो मैं बताता हूं, यहां आप ढूंढ रहे होंगे कि किस शब्द में हम ढूंढे, अरे क्यों ढूंढ रहे हो, अरे रे रे रे, ये गलत गलत बता दिया, ये गलत बता देता भाई, नहीं नहीं नहीं, ये उसका लक्षणामूली बताना मैं दिमाग से निकल गया। देखो आ, अजो तरियो ना ही रहो श्रुति सेवक एक अंग, अजो तरियो ना ही रहो श्रुति सेवक एक अंग, ये भी उदाहरण इसका हो सकता है लक्षणामूली का। देखो इसका तो वो होगा, अजो तरियो ना ही रयो श्रुति सेवक एक अंग, नाक बास की बेसरी, ज्यों मुक्तन के संग, मुक्तन के संग। ये एक बहुत अच्छा उदाहरण है, अगर ये आ जाए तो याद रखना ये लक्षणा शब्द शक्ति का है। इसमें भी जो मेन जो शब्द हैं वहां शब्द के माध्यम से वो शब्द किसी उसके आ, मतलब सीधे सांकेतिक नहीं, बस उनका अन्य अर्थ निकल रहा है। जैसे तरियोना एक आभूषण है, लेकिन तरियोना को हम टुकड़े करके कर रहे हैं, यानी इसको मैं आप, आप बताऊं जो सबंग श्लेष का उदाहरण है, ठीक है, उस तरह से तरियोना, तो तरियोना आने के कारण यहां पर क्या है, तरियोना है, ठीक है, नाक है, ठीक है, और ये कुछ शब्द है, मुक्तन है, तो कुल मिला के ये लक्षणा मूला शाब्दी व्यंजना के अंतर्गत आता है। इसी तरह से आपने एक और उदाहरण भी पढ़ा होगा, आ, कौन सा उदाहरण था इसका, तो और सरल उदाहरण तो कोई है नहीं, बाकी रटने वाले उदाहरण है भाई। ये दो उदाहरण याद रख लो, लक्षणा मूली शाब्दी व्यंजना। मुख्य रूप से आप इस चीज को ध्यान रखो, श्लेष अलंकार जहां है वहां शाब्दी व्यंजना है, शाब्दी व्यंजना कौन सा, अभिधा मूला, क्योंकि ये एक ऐसी चीज है, आप में से जीरो पॉइंट वन परसेंट स्टूडेंट तो है ना इस तरह का कोई नया उदाहरण आता है तो निकाल लेंगे, बाकी हर किसी से ये निकलेगा नहीं। तो इसमें तो आप दो तीन उदाहरण अगर याद रख सकते हो तो ज़्यादा बेस्ट माना जाएगा। सर ये तो गड़बड़ होगी ना, गड़बड़ नहीं, देखो आपको पता है अस्सी भेद है और लास्ट में जाकर ये सारे एक जैसे होने लग जाते हैं, हम इतने अर्थ मतलब इतने गूढ़ अर्थ की ओर नहीं जा सकते और वहां पहचान नहीं पाओगे, इसलिए बोल रहा हूं कि आप इस चीज को यूं समझें। अब देखो आर्थी व्यंजना, इसको थोड़ा सा अलग कर लेते हैं। आर्थी व्यंजना में पूरा शब्द जो है वो अर्थ पे डिपेंड करेगा। जब किसी पद में व्यंजना का प्रभाव, बस ये सबसे इंपॉर्टेंट है, बस आर्थी व्यंजना यही है, ठीक है, और कोई अने, एक अनेकार्थी नहीं आएगा, एकार्थिक आएगा। जैसे प्रीतम की अरीति सखी मोपे कहीं न जाए, झिझकत हूं ढींगी रहत पल न वियोग सुहाए। मतलब झिझक रही है, ढींगी पास ही बैठी है, पल न वियोग, पास बैठी है फिर भी वियोग नहीं सुहा रहा है, तो पास बैठी है फिर भी वियोग सुहा नहीं रहा है और कहते हुए डर रही है। तो इस प्रकार से यहां कहना क्या चाहती है, कहना चाहती है कि मतलब वो अपने मुंह से बोल के कह नहीं पा रही है। तो यहां पर पूरा का पूरा व्यंजना का प्रभाव है, व्यंग्य है। और सागर कुल मीन तड़पत है हुलसी होत जल पीन, कहने का हुलसी होत जल मीन होना चाहिए, हाँ। तो कुल मिला के पास रहते हुए भी वो क्या कर, मतलब इसमें एक मैं बहुत बढ़िया चीज बताता हूं, इसमें आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा विरोधाभास सा लगेगा। क्या लगेगा? विरोधाभास के मतलब विरोधाभास नजर आएगा, अलंकार नहीं। ऐसा मत सोचना कि अलंकार की बात हो रही है यहां पे, विरोधाभास सा नजर आएगा। जैसे मैंने अभी आपको उदाहरण बताया था, उदाहरण बताया था कौन सा, आ, वही दुखी, दुखी जीवन की कथा रही क्या कहूं आज जो कही नहीं। अब इसमें क्या आपको नजर आएगा? इसमें आपको विरोधाभास नजर आएगा। विरोधाभास कैसे नजर आएगा? विरोधाभास इस प्रकार नजर आएगा कि एक तरफ वो कहते हैं कि जो कही नहीं, मैंने कुछ कहा नहीं, लेकिन इन दो लाइनों में, इन दो लाइनों में बहुत कुछ कह दिया, इन दो लाइनों में बहुत कुछ कह दिया। ये अब इसका नाम ही क्या है? आर्थी व्यंजना। आर्थी व्यंजना है, इस कारण से समझ जाओ कि यहां पर निश्चित रूप से जो है आर्थी व्यंजना पूरे की पूरी सब शक्ति जो है वो अर्थ पे डिपेंड, डिपेंड रहेगी। जैसे एक है निकल रही थी मर्म वेदना, एक उदाहरण बताता हूं आपको, क्या है? निकल रही थी मर्म वेदना। भाई ये पूरी की पूरी सब शक्ति किस पर डिपेंड कर रही है? अर्थ पर डिपेंड कर रही है ना। निकल रही करुणा विकल कहानी सी, करुणा विकल कहानी सी, और प्रकृति जो है वो प्रक-, वहां अकेली प्रकृति सुन रही है। अगली पंक्तियां बड़ी अच्छी है कि वहां अकेली, देखो जहां कहीं थोड़ा बहुत याद न हो, वहां अकेली प्रकृति सुन रही, हंसती सी पहचानी सी, हंसती सी पहचानी सी, ये पंक्ति है। तो निकल रही थी मर्म वेदना करुणा विकल कहानी सी, वहां अकेली प्रकृति सुन रही। तो यहां पे एक, एक व्यंग्य नजर आ रहा है कि वहां अकेली प्रकृति जो है वो कैसे सुन सकती है, प्रकृति तो सुन नहीं सकती, ठीक है। हंसती सी पहचानी सी, यहाँ पे प्योर रूप से क्या हो रहा है, एक तरह से मानवीकरण अलंकार हो रहा है। और कहना क्या चाहता है यहाँ पे, कहना ये चाहता है कि समूचा जो परिवेश है, समूचा परिवेश जो है वो क्या है, मतलब एकांत से भरा है, एकांत से भरा है। लेकिन कहने का तात्पर्य है घुमा फिरा के अर्थ को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है। मतलब, उद्गा यूं मान लो, निकल रही थी मर्म वेदना करुणा विकल कहानी सी, वह अकेली वहां अकेली प्रकृति सुन रही हंसती सी पहचानी थी। बिल्कुल पूरे समूचे वातावरण का वर्णन किया गया है कि वो किस प्रकार से एकांत से भरा हुआ है। एक छोटे से उदाहरण और बता देता हूं। उदो जाहूं तुम्हें हम जाने, उधो जाहूं हमें तुम जाने। अब यहाँ पे गोपियां जो है वो कह रही है उदो जाहूं तुम्हें हम जाने, है ना। और आगे कहती है वाह मथुरा, मथुरा काजर की कोठरी, क्या कहना चाह रही कि काजल की कोठरी से जो भी आ रहा है वो काला है। जे आई ते कार, यहाँ पे भी देखो कोई ऐसा अनेकार्थी शब्द नहीं आया है और आपको एकार्थी शब्द के माध्यम से बताने का प्रयास किया कि उदो जाहू हम तुम्हें जाने वह मथुरा काजर की कोठरी जाई थे कार, यानी काजल की कोठरी से आने वाला जो है वो हर कोई कृष्ण के प्रभाव से, क्या कहना चाह रही है, उस पर कृष्ण का, उस पर कृष्ण का प्रभाव साफ साफ दिखाई दे रहा है कि जो वहां से आता है वो कृष्ण की सिखाया हुआ वो बोल रहा है। आर्थी व्यंजना में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ये है। अच्छा, इसके अलावा मैं एक चीज बता दूं कि अन्योक्ति अलंकार जो होता है ना, अन्योक्ति अलंकार के उदाहरण जो है मोस्टली आर्थी व्यंजना में शामिल किए जाते हैं। किसके अलंकार? अन्योक्ति अलंकार के अगर कुछ कुछ उदाहरण, सारे तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन अन्योक्ति अलंकार का अगर उदाहरण आपको मिलता है, सर अन्योक्ति अलंकार कौन सा, वो है ना, जैसे नहीं पराग नहीं मधुर मधुर नहीं विकास यही काल अली कली ही सो बंदियो आगे कॉल कौन अहवाल, नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल अली कली ही सो बंदियो आगे, लेकिन वो आर्थी में नहीं आएंगे, वो पूर्ण रूप से आर्थी में गड़बड़ हो जाएगी। बस मेरा तो यही ध्यान रखो कि आपको यहाँ थोड़ा सा विरोधाभास सा नजर आएगा। जैसे मैंने कुछ सरल उदाहरणों में देखा कि मतलब जैसे पास है पर वियोग, ठीक है, और जैसे ठंड है मगर जलना, ठीक है, नींद है मगर जागना, इस प्रकार से आपको कहीं ना कहीं इसके अर्थ में विरोधाभास सा नजर आएगा। मैं अलंकार की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अलंकार की बात नहीं कर रहा हूं, नजर आएगा। थोड़ा सा टफ जरूर है लेकिन इतना टफ नहीं है। आप इसको यूं समझ सकते हैं, व्यंजना सब शक्ति, इसके अनेक अर्थ निकलते हैं और जब तक हम प्रैक्टिस नहीं करेंगे टफ चीज़ की तब तक क्लियर नहीं होगा। तो आप देखो शाब्दी व्यंजना, शाब्दी व्यंजना में आप मान के चलो अनेकार्थी, इसमें क्या आते हैं, अनेकार्थी आते हैं। आर्थी व्यंजना में एकार्थी आते हैं। शाब्दी व्यंजना में इतना ध्यान रखो श्लेष अलंकार, बस थोड़ा सा एक चीज ध्यान रख लो, श्लेष अलंकार है मतलब वहां शाब्दी व्यंजना है, और श्लेष अलंकार के अलावा अर्थालंकार का कोई उदाहरण आएगा तो वहां पे क्या हो जाएगा, वहां पे आर्थी व्यंजना हो जाएगी। जहां आपको विरोध नजर आएगा कि भाई पास है लेकिन फिर भी कहने से झिझक रही है, दुखी जीवन की कथा है मगर मैं कहूँ, कहना चाहता हूँ मगर कहूँगा नहीं, ठीक है, सोना चाहता हूँ मगर मैं लेटूंगा नहीं, इस तरह की मतलब आपको महसूस होगा कुछ ना कुछ उदाहरण। सागुर कुल मीन तड़फत है हुलसी हो तो ये तो उदाहरण पूरा नहीं लिखा हुआ वरना समझ आता। जैसे एक और उदाहरण को याद आए तो सघन कुंज छाया सुखद शीतल मंद समीर मन वे जात आज वहे वा जमुना के तीर। लेकिन ये आपको रटने ही पड़ेंगे, ये आपको रटने ही पड़ेंगे। मैं जहां तक समझता हूं कि एकमात्र इसको पकड़ लो बस, इसके अलावा कुछ मत पकड़ो। कौन सा?
श्लेष अलंकार। अब आप सोचो सर इसको आप और बढ़िया तरीके से देखो, कुछ चीजें ऐसी होती है जहां आप गहराई में मैं तो चला जाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, और उसको आपको बढ़िया हिंदी समझा भी दूंगा, जैसे मैंने आपको ये बता दिया सुजनता वाला कि यहाँ पे दुर्जनता होगा, लेकिन आप लोग जब एग्जाम के अंदर जाओगे तब इसको कैसे निकालोगे, सबसे बड़ी बात है। तब आपका दिमाग जहां मेरा जा रहा है वहां जा रहा है, मतलब वहां जाए, ऐसा पॉसिबल मुझे नहीं लगता है। तो इसलिए कई जगह आपको थोड़े उदाहरण लगे कि हाँ भाई ये लक्षणा मूलक है तो इसके दो तीन को रट लो। और RPSC का पेटेंट उदाहरण है कौन सा, चर जीवो जोरी जुरे क्यों न सने गंभीर क्यों को घटी है वृष भानुजा वे हलधर के पीर। तो यहाँ शाब्दी व्यंजना मैंने बता दिया, श्लेष अलंकार है, वहां शाब्दी व्यंजना दिखाई देती है। ठीक है, चलिए आज थोड़ा सा एक प्रैक्टिस कर लेते हैं। पहले ये क्वेश्चन मैंने एक बार करवाए थे थर्ड ग्रेड के दौरान, आज मैंने कहा चलो पीपीटी में आगे सामने तो आपको करवा देते हैं, देखते हैं। बहुत सरल क्वेश्चन है। सबसे पहले है शब्द का अर्थ बोध कराने वाली शक्ति है, क्या कहलाती है? शब्द का अर्थ बोध कराने वाली शक्ति को क्या कहते हैं? किसी भी शब्द का अर्थ बोध करवाती है कि भाई शब्द में मुख्य अर्थ है, लोक प्रसिद्ध अर्थ है, शास्त्रीय अर्थ है, कौन सा अर्थ है, वो बोध कराने वाली क्या कहलाती है? वो शब्द शक्ति कहलाती है। दूसरा प्रश्न है, निम्न से वृत्ति या व्यापार कहते हैं, किसको कहते हैं? वृत्ति या व्यापार किसे कहते हैं? सिंपल सी है। तो आप जानते हैं कि हमने जब स्टार्टिंग पढ़ा था तो शब्द शक्ति को ही क्या कहा गया है? वृत्ति या व्यापार कहा गया है। उसके बाद है कौन सा शब्द शक्ति का भेद नहीं है। तो अब एक ये तो तीसरी चौथी क्लास का प्रश्न मानता हूं मैं, खैर वहां तो शब्द शक्ति लगती नहीं है। शब्द शब्द शक्ति के तीन भेद है, अभिधा, लक्षणा, व्यंजना। तो इसमें कौन सा भेद नहीं है? रस नहीं है। बिल्कुल ही सरल प्रश्न है। आप कहोगे सर ऐसे क्या प्रश्न है, लेकिन ये प्रश्न अच्छा प्रश्न है, हर किसी ठीक है अनुभव से कर दें, बाकी ये नहीं कर सकता। शब्द की प्रथमा शक्ति, क्योंकि हमने तो बात की थी कि किसे कहते हैं प्रथमा शक्ति। प्रथमा शक्ति कहते हैं अभिधा शब्द शक्ति को कहते हैं। किसे कहते हैं? अभिधा शब्द शक्ति को। निम्नलिखित में से कौन लक्षणा की शर्तों में शामिल नहीं है? जो लक्षणा के नियम हैं, जो बा, बातें हैं, उनमें शामिल नहीं है। क्या मुख्यार्थ में बाधा पड़ती है? बिल्कुल पड़ती है। क्या मुख्यार्थ और लक्ष्यार्थ में संबंध होता है क्या? क्या रूढ़ या प्रयोजन होता है क्या? बिल्कुल, रूढ़ी प्रयोजन, मुख्यार्थ में बाधा, मुख्यार्थ का लक्ष्यार्थ से संबंध होता है। कहाँ होता है? क्यों? आपने उपादान लक्षणा पढ़ी, उपादान में क्या होता है? मुख्यार्थ और लक्ष्यार्थ से संबंध होता ही है। खैर व्यंग्यार्थ, व्यंग्यार्थ नहीं होता। व्यंग्यार्थ किसमें होता है? व्यंजना में। अनिल ने सुनील से कहा तुम बैल हो, इस वाक्य में प्रयुक्त बैल में कौन सी सब शक्ति है? भाई बैल हो, क्या एक व्यक्ति बैल हो सकता है? नहीं हो सकता। यानी कोई ना कोई उसके कहने के पीछे क्या है? प्रयोजन है कि दोनों का जो लक्षण है वो सेम है। मुहावरे और लोकोक्तियां जो है वो किस शब्द शक्ति में आते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है। मुहावरे और लोकोक्तियां किस शब्द शक्ति में आते हैं? तो वो आते हैं दोस्तों लक्षणा में। किस में आते हैं मुहावरे और लोकोक्तियां? लक्षणा। और लक्षणा में भी कौन से? रूढ़ा में, शाब्दी और आर्थी किस शब्द शक्ति के भेद हैं, बताओ देखें। तो अभिधा, व्यंजना, तात्पर्य, लक्षणा, तो आप जानते हैं शाब्दी और व्यंज आर्थी जो हैं वो व्यंजना के भेद हैं। शाब्दी का मतलब ही क्या लेना है आपको, श्लेष अलंकार लेना, ठीक है। शाब्दी का मतलब ही क्या लेना है, श्लेष अलंकार लेना है। और आर्थी में आ जाओ तो अर्थ की ओर विशेष फोकस करना, समझ गए बात आप। लक्षणा शब्द शक्ति, लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग किस वाक्य में, आर्थी व्यंजना अन्योक्ति अलंकार के उदाहरण में से देखा जाए ना तो आर्थी व्यंजना में जाते हैं अन्योक्ति अलंकार के, लेकिन खैर इतना गहराई में नहीं जाना। यहाँ लक्षण भाई आपको जो भी टेस्ट के दौरान जो क्वेश्चन करवाए ना आर्थी व्यंजना के लक्षणा मूला, उन उदाहरणों को दिमाग में रखना, याद रखना। कहीं कहीं आप समझदार हो सारे कि कहीं कहीं कुछ चीज़ें रटनी ही पड़ती है, वहाँ पे फिर है ना समझने लायक कोई चीज़ होती नहीं है। यहाँ लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है, तो आप देखिए मैं पूर्णतः स्वस्थ हूँ, लक्षणा नहीं है। रमा ने कहा मालिक के मालिक घर पर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, रोटी के लिए दुनिया क्या नहीं करती, उस अबोध को मत मारो। तो ये इस प्रकार से आ जाए ना उस अबोध को, तो अबोध का मतलब यहाँ पे क्या कहते हैं, शिशु होता है। तो ये तो सीधा इस प्रकार से अर्थ निकल जाए ना तो ये तो अभिधा शब्द शक्ति होती है। तो यहाँ पे रोटी के लिए दुनिया क्या नहीं कर सकती, अर्थात इसके कई अर्थ निकलते हैं कि रोटी के लिए जो है दुनिया मतलब हर कार्य कर सकती है, कहने का मतलब एकदम उल्टा निकल रहा है, ठीक है। आगे चलो। राम ने मोहन से कहा तुम्हारे चेहरे से सटता झलक रही है। मोहन ने तत्काल उत्तर दिया ओहो तो मेरा चेहरा तो दर्पण है, अर्थात तुम अपने आप को खुद को ही देख रहा है मेरे चेहरे के अंदर, है ना। तो यहाँ पे इसका मतलब यहाँ पे क्या होगी, व्यंजना हुई या लक्षणा होगी। तो यहाँ पे सबने अपने हिसाब से अर्थ ग्रहण किया है, तो ये हो जाएगी व्यंजना। उसके बाद इस बुढ़िया को न सताओ, यह तो निरी गाय है, यह तो निरी गाय है, तो बेचारी बहुत शुद्धि है, निरी गाय है। क्या व्यक्ति कभी गाय हो सकता है? नहीं हो सकता है। तो इसका उत्तर क्या होगा, लक्षणा उत्तर होगा। व्यंजना शब्द शक्ति का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? मोहन धनुर्विद्या में प्रवीण है, राजस्थान वीर भूमि है, और लाल पगड़ी के आते ही सब भाग गए, बातें करते गृहिणी ने कहा संध्या हो गई। तो बिल्कुल ये बहुत सिंपल जो है उदाहरण है, आप जानते हैं कि यहाँ पे क्या हो गई, व्यंजना शब्द शक्ति का प्रयोग हुआ है। किस वाक्य में पर्वत शब्द का अभिधेयार्थ प्रकट कर रहा है? पर्वत पर चढ़ना सरल कार्य नहीं है, मतलब यानी कहना चाहता है किस शब्द, किस वाक्य में अभिधा शब्द शक्ति है? पर्वत जाग रहे हैं तो ये तो हो ही नहीं सकता। खोदा पहाड़ निकली चुहिया, तो ना तो पहाड़ खुदेगा ना चुहिया निकलेगी। देहरिया पर्वत भई आंगन भयो विदेश, बिल्कुल नहीं हो सकता। यानी यहाँ अभिधा सिर्फ इसमें है, पर्वत पर चढ़ना सरल कार्य नहीं है। नेक्स्ट, अभिधा शब्द शक्ति का प्रयोग किस वाक्य में हुआ? आओ सूरदास जी, नहीं ये तो गड़बड़ हो गई। सूरदास का मतलब यहाँ लक्षणा है, यहाँ क्या है, लक्षणा है। मैं तो आपकी गाय हूँ, गाय कभी हो नहीं सकती, लक्षणा है।
ठीक है, वह आस्तीन का सांप है, सांप नहीं हो सकता, ये भी क्या है? लक्षणा है। विद्यार्थी पढ़ रहे हैं, ये लो, ये क्या हो गई? अभिधा हो गई। अभिधा और लक्षणा के असमर्थ हो जाने पर जिस शब्द शक्ति का माध्यम से शब्द का अर्थ लिया जाता है वो क्या होती है? जब दोनों ही असमर्थ हो जाती है तब हम किस पर अटैक करते हैं? व्यंजना शब्द शक्ति पर अटैक करते हैं। रूढ़ा और प्रयोजनावती में जिस शक्ति के माध्यम से शब्द का अर्थ लिया जाता है, मतलब रूढ़ा और प्रयोजनवती किसके भेद हैं? तो बिल्कुल बहुत सिंपल आंसर है, ये तो अपना दे दिया होगा, लक्षणा शब्द शक्ति के भेद हैं। परंपरागत रूढ़ अर्थ व्यंजित होता है। रूढ़ अर्थ कहां से निकलता है? रूढ़ अर्थ निकलता है लक्षणा से निकलता है। कहां से निकलता है? लक्षणा से निकलता है। चक्र सुदर्शन करत सदा जन की रखवारी में कौन सी शब्द शक्ति है? तो चक्र सुदर्शन, सुदर्शन चक्र की बात हो रही है। सुदर्शन चक्र खुद तो रखवाली कर नहीं सकता, यानी यहाँ पे कहना क्या चाह रहा है भाई? लक्षणा, है ना, लक्षणा कहना चाह रहा है। सुदर्शन चक्र को धारण करने वाले विष्णु, है ना, तो लक्षणा सब शक्ति है इसमें। इसमें आपको अगर हो सकता है ऐसा लगे कि नहीं सर ये तो बहुव्रीहि का है, नहीं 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 नहीं, यहाँ पर मतलब देखो यहाँ क्या हुआ है, यहाँ ये केवल उपमान आया है। क्या आया है? उपमान, उपमेय नहीं आया है। समझ गए बात आप? उपमेय नहीं आया बल्कि विष्णु का सुदर्शन चक्र रखवाली कर रहा है। शब्दों में विद्यमान अर्थ का ज्ञान कराने वाला बौद्धिक व्यापार क्या कहलाता है? जो शब्दों में जो एक अर्थ है, हर शब्द में एक अर्थ छिपा होता है, उसका ज्ञान कराने वाला जो बौद्धिक व्यापार होता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है शब्द शक्ति। जरूरी थोड़ी हम पहली बार में सारे टफ के टफ क्वेश्चन करें, उदाहरणों के उदाहरण करें, नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। आपको पढ़ने का मौका दिया जाएगा, उसके बाद जब टेस्ट लिया जाएगा तब आपको शब्द शक्ति के नए नए उदाहरण मिलेंगे। और जिस दिन भी हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन पर टेस्ट होगा उस दिन आपको शब्द शक्ति का जैसे टेस्ट होगा तो कम से कम तीस से चालीस उदाहरण मिलेंगे, और उदाहरणों में आपको शब्द शक्तियाँ पहचाननी है, कुछ लैंग्वेज वाले क्वेश्चन होंगे तो वहाँ आप प्रैक्टिस करोगे। फिर हम यूट्यूब पे और प्रैक्टिस करेंगे कुछ प्रश्नों की, वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर जब स्टार्ट करेंगे तब। तो घबराने की बात नहीं है। शब्द शक्ति का स्रोत कौन सा नहीं है? क्या प्रयोजन होता है? बिल्कुल होता है। अनेकार्थी व्यंजना होती है? बिल्कुल होती है। पदार्थ होता है? बिल्कुल होता है। लेकिन ध्वनि का वहां रोल नहीं होता, ध्वनि का शब्द शक्ति का स्रोत नहीं माना जाता। ध्यान रखना, पदार्थ, प्रयोजन और अनेकार्थी ये तीनों होते हैं, वो नहीं होता, ठीक है। और इसी के साथ जो है अपनी क्लास जो है वो समाप्त होती है और बहुत बढ़िया तरीके से जो हम पढ़ रहे हैं शब्द शक्ति वो कंप्लीट होती है। अब मैं सीधी सी बात को बोलता हूँ, साफ सुथरी बात बोलता हूँ कि कुछ चीज़ों को आपको रटना ही होगा क्योंकि दूसरा कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। उदाहरण कुछ न कुछ रटने पड़ेंगे। ऐसे एक बात बताऊँ, जैसे मान लो कोई श्लेष अलंकार पढ़ते हैं, यमक अलंकार पढ़ते हैं, तब भी हमें क्या करना पड़ता है, उसके पाँच पाँच छः छः उदाहरण समझ आए हुए होते हैं, लेकिन लास्ट में तो रटना ही पड़ता है। हाँ, थोड़ा समझने का प्रयास करो और कम से कम हर शब्द शक्ति के मान लो आपने थोड़े से नोट्स में से निकाल के या जहाँ कहीं भी देख के मान लो दस दस उदाहरण एक आदत डालो कि मुझे सबके दस दस उदाहरण लिखने हैं। ऐसा नहीं हर किसी किताब से नहीं लोगे, हर किसी किताब तो मेरे पास भी पड़ी है। आप बढ़िया उदाहरणों को छांटने का प्रयास करो कि मुझे अभिधा के दस उदाहरण चाहिए, बढ़िया, मुझे लक्षणा के दस उदाहरण चाहिए, मुझे आर्थी व्यंजना के दस उदाहरण चाहिए। फिर जब उन दस उदाहरणों पर डिस्कशन करेंगे तब हो सकता है हर उदाहरण कुछ ना कुछ एक, एक ऐसी एक ऐसी रग पकड़ाएगा हमें कि अगर इस टाइप से आ जाए ना, समझ जाना कि यहाँ पर यह है।
इसी तरह से तो हमने श्लेष देखा, यमक देखा, अन्योक्ति देखी और अपने मुहावरे देखे, लोकोक्ति देखे, लुप्तोपमा देखी, समझ रहे हो बात आप? तो थोड़ा सा आप रूपक भी देखा, तो थोड़ा सा अगर ढंग से पढ़ोगे, खुद थोड़ी सी मेहनत करोगे तो निश्चित रूप से हम बढ़िया कर पाएंगे। और बस आज की क्लास कंप्लीट। अब कल कौन सी क्लास आएगी? निश्चित रूप से सरप्राइज, क्यों काव्य गुण हो गए, रीति हो गए, दोष हो गए, अलंकार हो गए, रस हो गए, छंद हो गए और सब शक्ति, यानी लगभग काव्यशास्त्र, भारतीय काव्यशास्त्र जो है वो एकदम फिनिश होता है। और मुझे, मैंने कल कमेंट देखा था, मुझे अच्छा लगा कि सर जो आपकी गोल्डन जुबली हंड्रेडवीं क्लास आ रही है उसके लिए आप पहले से ही कह दें कि उस दिन कम से कम आप लाइव जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में दो हज़ार स्टूडेंट लाइव रहें और आप लोग भी सहयोग करें कि दो हज़ार स्टूडेंट लाइव रखें, बस मेरा ये कहना है। तो स्टूडेंट्स की का कमेंट देखा तो मुझे अच्छा लगा। क्लास को लाइक ज़रूर करें क्योंकि समय की मांग है, जो दिखता है वही बिकता है। आजकल स्टूडेंट्स ज़्यादा सब्सक्राइबर और ज़्यादा लाइक्स देखकर ही जो है वो क्लास देखता है। और ढाई, एक बात ये भी है, क्योंकि देखो मैं खुद के बोल देता हूँ कि ढाई सौ क्लास होगी, उनमें से अगर पाँच या दस क्लास में आपको ऐसा लगे कि यार थोड़ा सा समझने की और ज़रूरत है, तो मैं तो ये पहले भी कह चुका हूँ कि हिंदी का सबसे कठिन टॉपिक जो है ना वो ये शब्द शक्ति है, लेकिन मैंने उसे बहुत सरल तरीके से आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है। और अगर आप तक ये सत्तर से अस्सी परसेंट पहुँच जाता है तो मैं इस कार्य में सफल माना जाऊँगा, ठीक है। बाकी घबराओ मत, मैं आपको और ऑब्जेक्टिव करके इस टॉपिक को और नब्बे परसेंट तक पहुंचाने की हिम्मत रखता हूं और मैं कर भी दूंगा। बस आप लाइव विजन का ख्याल रखें, ये एक, एक बहुत बड़ा मिशन है और मिशन में सीरियसनेस सबसे इंपॉर्टेंट होती है। नौ बजे लाइव आना है, मतलब लाइव आना है। Telegram चैनल पे ज्वाइन कर लें, कभी कोई क्लास नहीं आई तो सूचना वहीं मिलेगी। बारिश का दौर जारी है, लाइट प्रॉब्लम रहती है कई बार, तो उस वक्त दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर, शुभ रात्रि।